ये सेक्शन डी है, Sample Paper का हम कर रहे हैं। यहाँ पे CASE STUDY BASED QUESTIONS है। इससे पहले के हमने section C, section B, section A को कर लिया है वीडियो के PART 1, 2, 3 में। तो क्वेश्चन नंबर 29 है, यहाँ पे एक पैराग्राफ दे रखा है और पैराग्राफ पे बेस्ड आपसे क्या पूछा जा रहा है बच्चों, क्वेश्चन। तो क्वेश्चन करने से पहले एक बार हमें पैराग्राफ को जरूर स्टडी करना चाहिए और ये बहुत इंपॉर्टेंट भी होता है। तो चलिए हम स्टडी करते हैं, फिर हम इसके ऊपर बेस्ड क्वेश्चन करेंगे। आज सेमीकंडक्टर डायोड is basically क्या होता है, पी एन जंक्शन होता है। तो देखिए बच्चों मैं बता देता हूँ पी एन क्या होता है। पी एन में ये बच्चों एक ट्रायंगल है और एक लाइन है। ट्रायंगल बच्चों किसको रिप्रेजेंट करती है, पी को, और जो लाइन है ये किसको रिप्रेजेंट कर रही है बच्चों यहाँ पे, एन को। तो ये आपका क्या हो गया, पी एन आपका जंक्शन हो गया with metallic contact provide at the end for the application of an external voltage. It is a two terminal device. Two terminal device it means कि यहाँ पे इसके दो टर्मिनल है, एक P है और एक क्या है बच्चों यहाँ पे N है, जिससे कि हम कोई चीज़ कनेक्ट कर सकते हैं। फिर आपसे कहा जा रहा है कि यहाँ पे when an external voltage is applied across the semiconductor diode, एक हमने मतलब एक एक्सटर्नल वोल्टेज अप्लाई किया, it means external battery लगाई इस प्रकार से कि P side किससे कनेक्ट हो, पॉजिटिव टर्मिनल से बैटरी के, और N side किससे कनेक्ट हो बच्चों, नेगेटिव टर्मिनल से। तो इसको हम क्या कहते हैं, फॉरवर्ड बायस। बिल्कुल ठीक समझे आप। जैसे कि यहाँ पर जो है ये मैंने आपको एक बैटरी लगा दी है और जिसमें P point जो है वो किससे कनेक्ट है बच्चों आपका यहाँ पे P से, सॉरी प्लस पॉइंट किससे कनेक्ट है, P से, और बैटरी का नेगेटिव टर्मिनल किससे कनेक्ट है, इसके N type semiconductor से कनेक्ट है। तो ये बच्चों अगर ऐसी पोजीशन होती है तो ये बन जाता है आपका क्या, फॉरवर्ड बायस। तो ये आपका क्या हो गया, फॉरवर्ड बायस का केस हो गया बच्चों यहाँ पे। तो फॉरवर्ड बायस में आप जानते ही हो कि पी एन डायोड को हम बैटरी के P वाले टाइप P को किससे कनेक्ट करते हैं, पॉजिटिव से, और N को नेगेटिव से। तो ये आपको यहाँ पे बताया जा रहा था। अब देखिए आगे कहा जा रहा है आपसे कि अगर एक्सटर्नल वोल्टेज को अप्लाई करें हम इस प्रकार से कि अब एन साइड पॉजिटिव से कनेक्ट हो और पी नेगेटिव से, तो इसको हम क्या बोलते हैं, रिवर्स बायस। तो चलिए मैं एक बार और करके दिखाता हूँ आपको कि किस प्रकार से ये कनेक्शन होने हैं। ये आपका पी एन हो गया। अब हमने बैटरी से जो कनेक्ट करा है वो नेगेटिव टर्मिनल कनेक्ट करा है बच्चों किससे, पी से। ये नेगेटिव टर्मिनल पी से है और पॉजिटिव टर्मिनल हमने किससे कनेक्ट करा, एन टाइप से। तो ये आपका क्या कहलाएगा, रिवर्स बायस।
An ideal diode one whose resistance is forward bias is zero and the resistance is infinitely in reverse biasing. देखिए आपने पढ़ रखा है तो फॉरवर्ड बायस में क्या होती है बच्चों, करंट चलती है। अब अगर करंट चलती है तो हम जानते हैं कि करंट हम चाहते हैं ज़्यादा से ज़्यादा मिले, इसके लिए रेजिस्टेंस क्या हो, कम से कम हो। लेकिन अगर एक आइडियल डायोड की तब बात करें कि जब वो फॉरवर्ड बायस है तो उस केस में रेजिस्टेंस बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए, जीरो होना चाहिए। और रिवर्स बायस के केस में हम देखें तो करंट क्या होती है बच्चों, कम होती जाती है, कम से कम लेनी पड़ती है। कम से कम करंट के लिए रेजिस्टेंस क्या होना चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा होना चाहिए। तो एक आइडियल रिवर्स बायस डायोड बनाने के लिए रेजिस्टेंस की वैल्यू क्या होनी चाहिए, इन्फिनिटी होना चाहिए। तो यही आपसे कहा जा रहा है यहाँ पे कि an ideal diode is one whose resistance in forward biasing is zero और resistance is infinitely in reverse biasing. आगे नेक्स्ट है कि when the diode is forward bias, अगर डायोड को हमने फॉरवर्ड बायस बनाया, चलिए एक फॉरवर्ड बायस का हम डायग्राम बना लेते हैं। ये हमारा क्या हो गया बच्चों, ये मैंने एक फॉरवर्ड बायस बनाया। तो फॉरवर्ड बायस में आप जानते हैं बच्चों कि ये करंट और वोल्टेज के बीच में ग्राफ है। जैसे इसमें शुरू में क्या होता है कि जब हम पी एन जंक्शन लगाते हैं बच्चों यहाँ पे और उसको कनेक्शन करते हैं तो इसके बीच में एक लेयर बनी होती है जिसे बोलते हैं डिप्लेशन लेयर। तो स्टार्टिंग में करंट क्या होती है बच्चों, बहुत स्लो चलती है क्योंकि ये डिप्लेशन लेयर के अगेंस्ट यहाँ पे इलेक्ट्रॉन इसको मूव नहीं कर पाते एन से पी की तरफ। तो स्टार्टिंग में जो करंट होती है बहुत स्लो स्लो बढ़ती है। ये करेक्टर है आपका फॉरवर्ड बायस का। और कुछ टाइम के बाद बच्चों करंट एकदम रैपिडली क्या होती है, इंक्रीज हो जाती है। ये करंट बच्चों एकदम रैपिडली इंक्रीज हो गई। तो जिस पॉइंट से या जिस कह सकते हैं कि जिस वोल्टेज से जिस वोल्टेज से करंट एकदम रैपिडली इंक्रीज होती है उसको बच्चों हम क्या नाम देते हैं, उसको हम कहते हैं नी वोल्टेज। तो यहाँ पे वही चीज आपको बताया जा रहा है कि when the diode is forward bias, अगर डायोड को फॉरवर्ड बायस करते हैं तो ये पाया जाता है कि forward bias voltage called knee voltage, जिसपे कि कंडक्टिविटी क्या हो जाती है, वेरी हाई हो जाती है। तो देखिए यहाँ से कंडक्टिविटी क्या हो गई, बहुत तेजी से करंट बढ़ी तो करंट क्या हो गई, बहुत तेजी से हाई हो गया। When the bias is voltage more than the knee voltage, the potential barrier is overcome and current increase rapidly with the increase in forward bias. वही वाली बात कि जब यहाँ पे पी एन जंक्शन के बीच में जो डिप्लीशन लेयर बनी होती है जो बैरियर का काम करती है वो हट जाता है, तो उस केस में करंट क्या होती है बच्चों, एकदम तेजी से क्या होती है, इंक्रीज होती है।
और when the diode is reverse bias, तो रिवर्स बायस में जो करंट क्या होती है बहुत ही कम चलती है, ना के बराबर होती है, जैसे कि यहाँ पे फ्यू माइक्रो एम्पियर कहा जा रहा है, which is almost remain constant. The small current is reverse saturation condition current. तो चलिए ये तो हमने एक स्टडी करी कि पैराग्राफ में हमारे पास क्या दे रखा था। अब हम इसके ऊपर बेस्ड क्वेश्चन करते हैं जो हमसे पूछा जा रहा है। ये बच्चों यहाँ पे इस पे पहला क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि in the figure a diode D is connect. ये जहाँ पे diode D है वो कनेक्ट कर रखा है एक्सटर्नल रेजिस्टेंस से। रेजिस्टेंस आपका ये रहा एक्सटर्नल, एंड ईएमएफ दे रखा है वोल्टेज बैटरी का 3.5 volt. The barrier potential develop across the diode, यहाँ पे 0.5 का वोल्ट डेवलप हो जा रहा है इसमें। तो आपको बतानी है सर्किट में करंट कितनी होगी। बच्चों बहुत ही आसान से आसान क्वेश्चन है ये, सिर्फ थोड़ा सा देखने में डरावने लगते हैं लेकिन होते बहुत आसान है। चलिए क्वेश्चंस को करेंगे तो लगेगा आपको कि हमें आसान लगा या नहीं। तो देखिए मैं एक बार डायग्राम जो क्वेश्चन वाला है मैंने बना लिया, फिर से हम एक बार क्वेश्चन की स्टडी कर लेते हैं। diode D को हमने एक्सटर्नल रेजिस्टेंस से कनेक्ट करा है, बिल्कुल ये कनेक्ट है। इसका ईएमएफ कितना दे रखा है यहाँ पे, वोल्टेज का थ्री पॉइंट वोल्ट। अब देखिए जो नहीं दे रखा है मैं वो लिखता हूँ, if the barrier potential develop across the diode. देखिए यहाँ पे इसमें वोल्टेज डेवलप करने को कह रहा है, कितना वोल्टेज डेवलप हो गया बच्चों यहाँ पे 0.5 वोल्ट का। तो हमें यहाँ पे क्या निकालनी है, करंट निकालनी है। अब देखिए यहाँ पे मैं एक चीज बता दूं, ये पी टाइप जो है आपका वो किससे कनेक्ट है, प्लस से। इस ट्रायंगल को हम क्या कहते हैं, पी। और ये जो एन टाइप सेमीकंडक्टर है ये किससे कनेक्ट है आपका, नेगेटिव से। तो ये केस बन जाएगा फॉरवर्ड बायस का। अब फॉरवर्ड बायस में बच्चों करंट क्या होती है, फ्लो होती है। तो वो ये पूछ रहा है कि करंट कितनी फ्लो हो रही होगी, तो हम करंट के लिए निशान लगाए तो ये पॉजिटिव से करंट हमारी चल रही है, पॉजिटिव से जो करंट चल रही है वो इस तरह से चलते हुए यहाँ से इस तरह से अपने सर्किट को क्या करेगी बच्चों, यहाँ पे कंप्लीट करेगी। तो यहाँ पे इस केस में हमें करंट निकालनी है, तो बहुत ही आसान क्वेश्चन ये होने वाला है। यहाँ पे आप देखिए किरचॉफ्स का रूल्स अप्लाई करते हैं, किरचॉफ सेकंड लॉ रूल, जिसको हम किस नाम से जानते हैं बच्चों, लूप रूल। आपने पढ़ रखा है लूप रूल क्या होता है कि जो प्रोडक्ट होता है सिग्मा I R का वो सिग्मा ई के इक्वल होता है। I R का मतलब करंट और रेजिस्टेंस का product always equal total EMF के इक्वल होता है। तो ये आपने पढ़ रखा है, मैं थोड़ा डिस्कस नहीं करूंगा, मैं क्वेश्चंस को करा, करा देता हूं। फिर भी अगर आपको प्रॉब्लम होती है किरचॉफ लॉ को समझने में तो आप प्लीज़ कमेंट करिए, मैं उस पर भी वीडियो बना दूंगा।
तो देखिए यहाँ पे ये किरचॉफ लॉ को हमें इस लूप में अप्लाई करना है। तो लूप में अप्लाई करने के लिए सबसे पहले हम बच्चों यहाँ पे कंसिडर कर लेते हैं कि यहाँ पे इसको हमने नाम दे दिया ई सेल, और जो डायोड में पोटेंशियल लग रहा है तो ये भी तो पोटेंशियल है, इसको हम नाम दे देते हैं बच्चों यहाँ पे ई टू। और हम यहाँ पे एक अपना पाथ कंसिडर करते हैं कि हमें इस तरह से घूमना है इस लूप में या फिर हमें इस तरह से रोटेट करना है। तो ये भी आपको <clears throat> show कर, करना होता है डायग्राम में। तो हमने यहाँ पे शो कर दिया कि हम लूप में इस तरह से मूव कर रहे हैं। यहाँ पे ये आपका कौन सा हो गया बच्चों, क्लॉकवाइज। तो क्लॉकवाइज हम इसमें इस तरह से मूव कर रहे हैं। अब देखिए हम यहाँ पे ये अप्लाई करते हैं। तो अप्लाई करने के लिए आप देखिए अगर आपने पढ़ रखा होगा अच्छे से तो ये होता है कि I R का साइन कब पॉजिटिव लेते हैं बच्चों, जब हम करंट की डायरेक्शन में चलते हैं, और I R का साइन कब नेगेटिव लेते हैं, जब हम करंट के अपोजिट चलते हैं। और ई का साइन पॉजिटिव बच्चों कब लेते हैं, जब हम नेगेटिव प्लेट से किसकी तरफ बढ़ते हैं, पॉजिटिव प्लेट की ओर। और नेगेटिव का साइन कब लेते हैं, जब हम बढ़ते हैं पॉजिटिव से नेगेटिव की ओर। तो थोड़ा सा इसको आपने समझ रखा है। तो चलिए यहाँ पे सबसे पहले I R का प्रोडक्ट देते हैं। देखिए आई यहाँ पे कितनी चल रही है हमारे पास, यहाँ पे आई की तो हमें निकालनी है, और आर कितना है, आर के रेजिस्टेंस की वैल्यू कितनी है आपके पास, हंड्रेड ओम। और ये हम यहाँ पे चल रहे हैं करंट की डायरेक्शन में, तो इसका प्रोडक्ट किसमें लेंगे हम, प्लस में। तो आई इंटू are हमने अभी लिख दिया है, वैल्यू बात को लगाते हैं। फिर हम यहाँ पे देखिए मूव करते हुए इस सेल पे आते हैं। इस सेल में जब आएंगे तो पहले आपकी निगेटिव प्लेट पड़ रही है, फिर पॉजिटिव। तो निगेटिव से जब पॉजिटिव चलते हैं तो ई वन का साइन किस में लेंगे हम, प्लस में। तो ये हमने प्लस में लिया। फिर नेक्स्ट हम आगे बढ़ते हैं और इस सेल की बात करते हैं। तो हमारा मूवमेंट बच्चों यहाँ पे किस तरह से हो रहा है, हमारा मूवमेंट यहाँ पे इस तरह से हो रहा है कि पहले प्लस पड़ रहा है फिर माइनस। तो प्लस से माइनस जब चलते हैं तो ई टू का साइन किस में लेंगे, निगेटिव में। तो ये हमने ई टू का साइन किस में लगाया, निगेटिव में। अब इसकी हम वैल्यू लगा देते हैं। आई तो हमें बच्चों फाइंड करना है, और आर की वैल्यू हमारे पास कितनी है, आर की वैल्यू हमारे पास कितनी है, हंड्रेड है, ठीक है। और ई वन की वैल्यू हमारे पास कितनी है, थ्री पॉइंट फाइव है। ई टू की वैल्यू कितनी है, ज़ीरो पॉइंट फाइव। तो ये वैल्यूज हमने इसमें सारी लगा दी। और इसको जब हम सॉल्व करते हैं तो सॉल्व करने पे बच्चों यहाँ पे कितना बचेगा, आई बरा-, आई इंटू हंड्रेड बराबर थ्री, और इससे आई निकाल लें तो आई बराबर कितना हो जाएगा, थ्री अपॉन हंड्रेड, और इसको डिवाइड करेंगे तो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो थ्री एम्पियर। लेकिन बच्चों यहाँ पे जितने भी ऑप्शन दे रखे हैं ये आपको मिली एम्पियर में दे रखे हैं, तो यहाँ से हम एम्पियर को मिली एम्पियर में कन्वर्ट करते हैं तो एक एम्पियर में टेन की पावर थ्री मिली एम्पियर होते हैं। और यहाँ पे जब इसको सॉल्व करेंगे, थाउजेंड से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आपका आ जाएगा आंसर थर्टी मिली एम्पियर। तो ये देखिए आपका जो ऑप्शन है वो कौन सा करेक्ट है यहाँ पे, तो ऑप्शन जो है बच्चों यहाँ पे डी is D is correct. Second question है ये आपका इसी पैराग्राफ का कि in which the following figure the P N diode is reverse bias. आपको बताना है कि बच्चों इसमें रिवर्स बायस कौन सा डायग्राम शो कर रहा है। तो रिवर्स बायस हमने पढ़ रखा है कि बच्चों अभी पैराग्राफ में ही पढ़ा था, रिवर्स बायस में जो निगेटिव टर्मिनल होता है वो पी से कनेक्ट होता है और जो पॉजिटिव टर्मिनल होता है वो एन से कनेक्ट होता है, तो उसे हम क्या बोलते हैं, रिवर्स बायस होता है। बट बच्चों यहाँ पे देखेंगे तो निगेटिव निगेटिव भी दे रखा है आपको और पॉजिटिव पॉजिटिव भी दे रखा है, तो इस बिहाफ पे तो हम इसको फाइंड नहीं कर सकते, तो इसके लिए हमें और जानकारी हासिल करनी पड़ेगी। तो हम देखिए बच्चों जानते हैं कि अगर पी टाइप सेमीकंडक्टर हमारा कनेक्ट रिवर्स बायस में क्या होता है, पी टाइप जो होता है वो निगेटिव से कनेक्ट होता है, और निगेटिव को आप माइनस ना मान के यहाँ पे किस तरह से कंसिडर करेंगे, लोअर पोटेंशियल। तो इसका मतलब अगर रिवर्स बायस में पी टाइप सेमीकंडक्टर हमारा लोअर पोटेंशियल से कनेक्ट है और एन टाइप सेमीकंडक्टर जो कि पॉजिटिव टर्मिनल होता है वो किससे कनेक्ट है, हायर पोटेंशियल से। तो इसके भी आप पे इस क्वेश्चन को करेंगे। तो मेन बात आप ध्यान रखेंगे, पी टाइप जो है वो लोअर पोटेंशियल पे होना चाहिए और जो एन टाइप है वो बच्चों आपका किस पे होना चाहिए, हायर पोटेंशियल पे। तो इस क्वेश्चन के लिए ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसी के बेस पे हम बता सकते हैं कि कौन सा रिवर्स बायस है। तो चलिए हम चेक करते हैं बच्चों एक एक करके। तो ये बच्चों हमारा P है और ये हमारा N है, सॉरी मैं R बना गया। ये बच्चों हमारा क्या है, P है, और ये बच्चों हमारा क्या है, N है। N पे वोल्टेज कितना दे रखा है, माइनस ट्वेल्व वोल्ट है, और P पे वोल्टेज देखेंगे तो ये आपको यहाँ से ये कनेक्ट होता हुआ जा रहा है, तो ये कितना है, माइनस फाइव वोल्ट। तो यहाँ पे आप चेक करें कि किसका पोटेंशियल ज़्यादा है, तो P पे पोटेंशियल ज़्यादा है क्योंकि माइनस की वैल्यू जो कम होती है वो ज़्यादा कंसिडर करी जाती है, तो माइनस फाइव बड़ा है और ये माइनस ट्वेल्व छोटा है। तो P जो है हमारा हायर हो गया, बड़े का मतलब P जो है हमारा हायर पोटेंशियल है, और लेकिन P हमारा क्या होना चाहिए, लोअर पोटेंशियल, क्योंकि हमें यहाँ पे क्या बताना है, रिवर्स बायस। तो P हमारा यहाँ पर हायर है, इसलिए ये वाला तो डायग्राम पॉसिबल नहीं है। नेक्स्ट डायग्राम पे आते हैं बच्चों, यहाँ पे हम, यहाँ पे हमारा ये P है और ये हमारा बच्चों क्या है, N है। P की वैल्यू यहाँ पे अर्थ से कनेक्ट है, तो अर्थ से कनेक्ट होने पे पोटेंशियल कितना कंसिडर करा जाता है, जीरो, और N की वैल्यू कितनी है, माइनस टेन। तो यहाँ पे देखें कि जीरो जो है वो बड़ा है किससे, माइनस टेन से। तो यहाँ पे P पे भी क्या हो गया बच्चों, हायर पोटेंशियल हो गया। तो हायर पोटेंशियल होने के कारण यहाँ पे ये भी कंसिडर नहीं होगा, क्योंकि हमें P को किस पे देखना है, लोअर पोटेंशियल पे। तो यहाँ पे ये भी रिवर्स बायस नहीं हुआ।
नेक्स्ट बढ़ते आगे, ये पी टाइप जो है हमारे पास कितना है बच्चों, जीरो है, और जो ये पी की वैल्यू जीरो है और यहाँ पे जो ये है ये एन है, एन की वैल्यू कितनी है, फाइव है। अब देखिए जीरो छोटा है और फाइव बड़ा है, यानी कि जीरो किसको इंडिकेट कर रहा है, पी को, और फाइव एन। अब यहाँ पे ये लोअर हो गया, ये लोअर पोटेंशियल हो गया पी टाइप, और एन क्या हो गया तो आ, ये हो गया आपका हायर पोटेंशियल। तो ये आपका किसको शो कर रहा है, रिवर्स बायस को, ठीक है। तो ये ऑप्शन करेक्ट है, लेकिन अभी हम आगे भी चेक करते हैं क्या हो सकता है। यहाँ पे आप देखेंगे बच्चों तो ये P जो है वो टेन वोल्ट है और जो N है वो फाइव है। तो यहाँ पे ये P है, यहाँ पे हायर हो रहा है, जबकि P को क्या होना चाहिए, लोअर। अब आप समझ गए कि ये ऑप्शन C जो है वो आपका बिल्कुल करेक्ट है, रिवर्स बायस है, because P जो कनेक्ट है वो लोअर पोटेंशियल से और N जो है वो हायर पोटेंशियल से कनेक्ट है। देयरफॉर ऑप्शन सी जो है हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं बच्चों, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थर्ड है, based on the V I characteristics of the diode we can classify diode as a. अगर हम वी आई कैरेक्टरिस्टिक्स देखें बच्चों तो उसके बिहाफ पे हमें ये बताना है कि ये बाईलैटरल डिवाइस है, ओमिक डिवाइस है, पैसिव एलिमेंट है, नॉन ओमिक। तो मैं आपके लिए बता देता हूँ कि ये तीन जो चीज़ें हैं, बाईलैटरल डिवाइस, ओमिक और पैसिव एलिमेंट, ये ऐसा होता है जिसमें वी आई ग्राफ अगर हम प्लॉट करते हैं तो वो हमारा एक स्ट्रेट लाइन में ही जाना चाहिए। थोड़ा सा फेयर बना देता हूँ मैं आपको। ये आपका वी है और ये आपका आई है, तो ये ग्राफ अगर आपका स्ट्रेट लाइन में जा रहा है तो वो ये तीनों चीज़ों को रिप्रेजेंट करता है। लेकिन बच्चों आप जानते हो कि अगर वी आई ग्राफ हम देखते हैं तो इस तरह से बनता है आपका। तो ये पहले करंट थोड़ी देर मतलब बढ़ती नहीं है, फिर अचानक से बढ़ती है नी वोल्टेज के बाद, और इधर थोड़ा थोड़ा करके कम होती है, फिर अचानक से डाउन हो जाती है। तो ये आपका फॉरवर्ड बायस को दिखा रहा है इधर, और ये रिवर्स बायस को दिखा रहा है। इस हिसाब से देखें तो ये ग्राफ हमारा स्ट्रेट लाइन में ना होके कर्व के रूप में आ रहा है, और ये हमारा कर्व के रूप में जो ग्राफ आएगा वो किसको रिप्रेजेंट करेगा बच्चों, नॉन ओमिक डिवाइस को। तो यहाँ पे आप ध्यान रखना बच्चों कि in case of bilateral device, ohmic device, passive में वी आई ग्राफ जो होता है स्ट्रेट लाइन में होता है, लेकिन नॉन ओमिक डिवाइस में ये स्ट्रेट लाइन में नहीं होता है। तो यहाँ पे वी आई करेक्टर जो डायोड का है वो स्ट्रेट लाइन नहीं होता है, इसलिए आपका जो करेक्ट आंसर होगा वो बच्चों यहाँ पे क्या होगा, C option is a right answer.
थर्ड का हमारे पास एक क्वेश्चन और है जो और के रूप में दिया गया था, it means कि पहले वाला क्वेश्चन करना था, ये आपको ये वाला। तो चलिए इस क्वेश्चन को भी हम अटेंड करेंगे। Two identical PN junction can be connect in series by three different method show in figure. PN को हमने तीन मेथड से जोड़ के दिखाया, दो दो PN junction है हमारे पास। If the potential difference in the junction is same then correct connection will be. वो कहना चाह रहा है कि पोटेंशियल क्या हो, सेम डिफरेंस, पोटेंशियल जो है वो जंक्शन पे क्या हो, सेम हो। तो देखिए मैं आपको एक चीज़ बता दूं, अगर पोटेंशियल सेम होते हैं तो या तो पूरा सर्किट आपका फॉरवर्ड बायस होना चाहिए, जैसे कि यहाँ पे ये फॉरवर्ड बायस है, कैसे, चलिए मैं अभी आपको पहले <clears throat> ये डायग्राम के बारे में बताते हैं। देखिए यहाँ पे P जो है हमारा प्लस से कनेक्ट है, फिर ये N negative से है, और इधर P हमारा प्लस से और ये नेगेटिव से। तो देखिए अगर मैं इसकी बात करूँ तो ये आपका फॉरवर्ड बायस हो गया, और यहाँ पे बात करें तो ये रिवर्स बायस हो गया। इस पे आते तो ये वाला पार्ट हमारा क्या है बच्चों, P plus से कनेक्ट है, तो ये आपका फॉरवर्ड बायस है। और यहाँ पे भी देखिए ये वाला प्लस माइनस है, ये प्लस माइनस है, तो ये भी आपका क्या हो गया, फॉरवर्ड बायस हो गया। यहाँ पे ये प्लस माइनस है, तो यहाँ पे ये हो गया रिवर्स बायस, क्योंकि एस एन से कनेक्ट है प्लस, और ये भी आपका रिवर्स बायस। तो देखिए एक सर्किट में दो पीएन जंक्शन को ऐसे कभी कनेक्ट नहीं कर सकते कि एक काम फॉरवर्ड का करे एक रिवर्स का। तो इस तरह से ये पोटेंशियल यहाँ पे टर्मिनल पे सेम नहीं आएंगे जंक्शन पे। तो यहाँ के लिए आपसे कहा जाता है कि पोटेंशियल डिफरेंस जंक्शन पे सेम हो, तो या तो वो पूरी तरह से फॉरवर्ड बायस में कनेक्ट हो या पूरी तरह से क्या हो रिवर्स बायस में कनेक्ट हो। जैसे कि डायग्राम टू और थ्री में पूरा दोनों पीएन या तो फॉरवर्ड बायस को रिप्रेजेंट कर रहे हैं या दोनों रिवर्स बायस को। तो इस बिहाफ पे यहाँ पे जो आपका आंसर होना चाहिए बच्चों वो टू और थ्री करेक्ट आंसर है, क्योंकि हम यहाँ पे बच्चों जानते हैं कि पोटेंशियल डिफरेंस जो होता है जंक्शन पे तभी सेम होता है बोथ पीएन जंक्शन जब कनेक्ट हो इस तरह से, या तो वो दोनों फॉरवर्ड बायस को रिप्रेजेंट करें या दोनों रिवर्स। जैसे कि यहाँ पे ये फॉरवर्ड बायस है दोनों, और दोनों यहाँ पे रिवर्स, लेकिन इसमें ये फॉरवर्ड है और ये रिवर्स है। तो यहाँ पे आपका जो करेक्ट आंसर बनता है वो ये है ऑप्शन बी is बिल्कुल करेक्ट है। बिंदास होके आप यहाँ पे निशान लगा के आइए टू और थ्री ऑप्शन पे। चलिए क्वेश्चन नंबर 29 का फोर्थ पार्ट है, बी आई करेक्टरिस्टिक्स दिखाया गया है डायग्राम में। आपको फाइंड करने को कहा गया ratio of resistance of the diode जब करंट आपकी कितनी हो 15 मिली एम्पियर हो और रेजिस्टेंस जब आपका कितना हो माइनस टेन वोल्ट हो। तो ये आपको ऑप्शन बताना है। इस क्वेश्चन को लिए मैंने एक थोड़ा अपने पास से ऐड करके लिखा है, क्योंकि ये क्वेश्चन आपको इस तरह से भी पूछा जा सकता है कि रेशियो निकालना है फॉरवर्ड बायस में और रिवर्स बायस में। तो चलिए क्वेश्चन को हम बहुत जल्दी से समझने वाले हैं।
देखिए सबसे पहले मैं आपको बता दूं क्वेश्चन में पूछ क्या रहा है। तो यहाँ पे आपसे बच्चों पूछ जा रहा है रेशियो किसका, रेजिस्टेंस का। कहाँ पर, जब करंट कितनी हो 15 मिली एम्पियर। तो ग्राफ पे आप आइए, देखिए ग्राफ पे ये वैल्यू आपकी क्या है, करंट को रिप्रेजेंट कर रही है 15 मिली एम्पियर को। तो यहाँ पे आपको रेजिस्टेंस बताना है, यहाँ पे रेजिस्टेंस को मैं भी नाम दे देता हूँ आर फिफ्टीन मान लेता हूँ। फिर आपको रेशियो किसका निकालना, उस रेजिस्टेंस को यहाँ पे वोल्टेज कितना, माइनस टेन वोल्ट। तो यहाँ पे देखिए रेजिस्टेंस कितना है, माइनस टेन वोल्ट। तो इसका रेशियो निकालने के लिए कितना करेंगे, आर फिफ्टीन अपॉन are का रेशियो हमें क्या करना है बच्चों, फाइंड करना है। एक तो इस तरह से क्वेश्चन पूछा गया, दूसरा मैंने अपने पास से जो बनाया उसमें देखिए फॉरवर्ड बायस, तो देखिए ये ग्राफ आपको शो कर रहा है फॉरवर्ड बायस को और ये शो कर रहा है किसको, रिवर्स बायस को। तो इसका भी रेशियो आपको निकालना है, तो इसका मतलब वो भी यही चीज एक तरीके से। तो देखिए क्वेश्चंस को हम कैसे करते हैं। यहाँ पे आपको करंट दे रखी है 20 मिली एम्पियर, तो यहाँ पर 20 मिली एम्पियर पे वोल्टेज कितना है आपका 0.8। फिर आपको दे रखा है 10 पे, 10 पे वैल्यू कितनी दे रखी है बच्चों, 0.7। तो कुल मिला के यहाँ पे फॉरवर्ड बायस में जो रेजिस्टेंस हम निकालेंगे आई वी और आई से, वो कॉमन एक जैसा नहीं होगा। तो यहाँ पे हम एक एवरेजन लेके चलते हैं। तो एवरेजन में हमने बच्चों यहाँ पे एक हाईएस्ट के लिए ले लिया और एक लोएस्ट के लिए निकाल लेते हैं। वही हमारा यहाँ पे किसको बताएगा, 15 मिली एम्पियर पे करंट की रेजिस्टेंस की वैल्यू बताएगा। तो देखिए रेजिस्टेंस का फॉर्मूला आप जानते ही हो क्या होता है बच्चों, V is equal to कितना, I R. तो आई बराबर कितना हो, सॉरी are बराबर कितना हो जाएगा, V upon I. अब यहाँ पे V को हम यहाँ पे डेल्टा V कह देते हैं और I को डेल्टा I कह देते हैं, क्योंकि यहाँ पे डेल्टा V इसलिए कहा है कि यहाँ पे इस यहाँ पे हमारा 0.7 वोल्टेज और यहाँ पे 0.8 वोल्टेज का जो डिफरेंस है वो करंट के डिफरेंस को भी यहाँ पे लेके चल रहे हैं। तो देखिए मैंने इसको लिख लिया V2 two minus we one और I two minus I one. थोड़ा सा लिखने का जो है वो स्टाइल गलत हो गया, वो इस तरह से लिखना है आपको V two minus V one upon I two minus I one. तो हमने यहाँ पे इसकी वैल्यू लगाई। देखिए यहाँ पे आपको जो है 20 मिली एम्पियर पे जो वोल्टेज की वैल्यू है वो 0.8 है, तो ये 0.8 आपकी 20 और 10 की पावर माइनस थ्री इसलिए करा है कि ये आपकी मिली एम्पियर में करंट है, मिली एम्पियर में एम्पियर में कन्वर्ट करते हैं तो 10 की पावर माइनस थ्री से मल्टीप्लाई करते हैं। और दूसरा जो वोल्टेज है वो हमने निकाला है किस पे, 0.7 पे, जहाँ पे करंट कितनी है आपकी 10, तो ये वोल्टेज 0.7 और 10 इसको कन्वर्ट, इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो सॉल्व करने पे ऊपर कितना बचेगा 0.1 और यहाँ पे 10 की पावर माइनस थ्री क्या ले लिया हमने कॉमन।
अब इसको अगर आप पूरी तरह से सॉल्व कर लेते हैं तो मैं आपको चलिए करके दिखा दूँ। 0.1 और नीचे 20 में 10 गया, 10 इंटू टेन की power minus three, zero point one ten की पावर माइनस टू, और माइनस टू को बच्चों अगर ऊपर ले जाएंगे तो टेन के पावर टू प्लस हो जाएगी, जीरो पॉइंट वन और इंटू हंड्रेड, तो ये आपका आ जाएगा टेन। तो इस तरह से यहाँ पे आर फिफ्टीन की रेजिस्टेंस आ गई आपके पास टेन। अब बच्चों हमें किसकी रेजिस्टेंस निकालनी है, रेजिस्टेंस निकालनी है वी पे, यहाँ पे वोल्टेज कितना, माइनस टेन वोल्ट। तो यहाँ पे टेन वोल्ट है और इसके रेस्पेक्ट में यहाँ पे देखिए करंट कितनी दे रखी है, वन माइक्रो एम्पियर। तो यहाँ पे हम रेजिस्टेंस निकालेंगे V बराबर माइनस टेन वोल्ट पे। तो इसके लिए फिर से हमने फॉर्म लगाया V upon I, V की वैल्यू हमारे पास कितनी है बच्चों, माइनस टेन, माइनस यूज़ नहीं करेंगे, केवल टेन लगा देंगे, और वन इंटू टेन की पावर माइनस सिक्स, क्योंकि यहाँ पे माइक्रो एम्पियर में है तो माइक्रो एम्पियर को एम्पियर में कन्वर्ट करने के लिए किससे मल्टीप्लाई करते हैं, माइनस सिक्स से। माइनस सिक्स बच्चों ऊपर जाके क्या हो जाएगा, प्लस सिक्स हो जाएगा और आंसर आ जाएगा आपका टेन की पावर सेवन। तो ये आपका रेजिस्टेंस आ गया इस वाले टेन वोल्ट पे, और ये वाला जो रेजिस्टेंस आ गया वो फॉरवर्ड बायस का भी कह सकते हैं और यहाँ पे आर फिफ्टीन के लिए भी कह सकते हैं। अब हमें इसका रेशियो निकालना है, तो दोनों को हमने क्या कर दिया बच्चों, डिवाइड करा, आर फिफ्टीन और आर का, और आर फिफ्टीन की वैल्यू कितनी है टेन, और इसकी वैल्यू बच्चों कितनी है टेन की पावर सेवन। इसको ऊपर ले जाएंगे तो ये बचेगा आपका टेन की पावर माइनस सिक्स। तो इस तरह से बच्चों आपका ऑप्शन कितना आ गया, डी is correct answer है। तो option D is correct. Next question आते हैं थर्टी पे। थर्टी में क्या, read the following paragraph and answer the question that given below. तो सबसे पहले चलिए इसको हम पढ़ लेते हैं, type of lenses and their combination. Type क्या होते हैं लेंस के और उनके कॉम्बिनेशन क्या होते हैं। A convex और converging lens is a thicker at the centre of the edges. तो हम बच्चों जानते हैं कि कन्वर्जिंग जो कॉन्वेक्स लेंस होता है वो बीच में से क्या होता है, थिकर होता है, और एजेस किनारों से क्या होता है, पतला होता है। It convert it convert the beam of light on the reflection through it. बिल्कुल सही है, जब यहाँ पे लाइट पड़ती है तो ये लाइट को क्या कर देता है, कन्वर्ट, मतलब एक ही पॉइंट पे मीट कर देता है। तो यहाँ पे ये आपने पढ़ रखा है और उसको फोकस क्या बनाता है, रियल। रियल का मतलब होता है बच्चों जब रेज रिफ्रैक्शन के बाद अपने आप मिल जाती है तो उससे बनने वाली इमेज को क्या बोलते हैं, रियल इमेज कहते हैं। तो रियल फोकस भी है यहाँ पे। Convex lens is a three type के होते हैं, बिल्कुल सही है। चलिए मैं आपको दिखा दूं, डबल कॉन्वेक्स लेंस आपका ये इस टाइप का हो गया जिसमें डबल सरफेस कॉन्वेक्स होती है। प्लेनो कॉन्वेक्स में एक सरफेस क्या होती है, प्लेन, और एक होती है कॉन्वेक्स, तो इसे प्लेन कॉन्वेक्स लेंस बोलते हैं। तीसरी में दोनों ही सरफेस कैसी होती है, कॉन्वेक्स होती है, इसलिए इसको बोलते हैं कॉन्केवो कॉन्वेक्स लेंस।
नेक्स्ट आपसे कहा गया कि कॉन्केव लेंस के, ये तो कॉन्वेक्स के बारे में आपको बताया। अब कॉन्केव लेंस क्या होता है आप जानते हैं। कॉन्केव लेंस बीच में से क्या होता है, थिनर होता है, और एजेस से क्या होता है, थिक होता है। और जब इस पर लाइट पड़ती है, जैसे कि मैंने एक ऑब्जेक्ट लिया, इस पर एक ले ली, तो ये रे को क्या कर देता है बच्चों, डाइवर्ज कर देता है, फैला देता है, बिल्कुल सही है। तो इसको हम बोलते हैं यहाँ पे क्या, इसको यहाँ पे हम बोलते हैं कॉन्केव लेंस। ये भी तीन टाइप के होते हैं। पहला क्या हो गया बच्चों आपका, डबल कॉन्केव लेंस। दूसरा प्लेन कॉन्केव लेंस में एक सरफेस क्या होती है आपकी, प्लेन होती है, और दूसरी क्या होती है आपकी, कॉन्केव होती है। और थर्ड टाइप में बच्चों यहाँ पे क्या आता है आपका, कॉन्वेक्सो कॉन्केव लेंस में दोनों ही सरफेस किसकी होती है, कॉन्केव। ये आप अच्छे तरह से जानते हैं, इसलिए मैं ज़्यादा टाइम यहाँ पे नहीं लगा रहा हूँ। आगे चलते हैं, पैराग्राफ को पढ़ते हैं। अभी पैराग्राफ कंटिन्यू चल रहा है हमारा। When two thin lens of focal length f1 f2 are placed contact with each other, अगर हम दो लेंस को एक दूसरे के पास रख दे, चाहे वो कॉन्केव है या कॉन्केव, एक की फोकल लेंथ f1 ले ले, सॉरी एक की फोकल लेंथ हम f1 ले ले और एक की क्या ले ले हम f2, तो उसके लिए टोटल फार्मूला कॉम्बिनेशन का आपके पास ये इस तरह से आता है। ये आपने भी पढ़ रखा है, तो यही आपको बताया गया है। और अगर हम सेवरल थिन लेंस ले ले तो उसको कॉन्टेक्ट में रखो तो कॉम्बिनेशन का फॉर्मूला हमारा सिमिलर वे में यही बनेगा। यहाँ पे प्लस छूट गया है तो प्लस लगा देते हैं। और अगर ये पावर के टर्म में निकाले तो फॉर्मूला आपका क्या होता है, सारे लेंस की पावर क्या होती है, अगर सब लेंस को हम एक दूसरे के पास रखेंगे तो जो पावर आएगी वो सबकी क्या होगी, सम्स के इक्वल होती है, जिसमें पावर का साइन को भी हम मतलब जरूरी है कि अगर पावर निकालते हैं तो प्लस, अगर हम पावर निकालते हैं तो प्लस का साइन भी लगाना मस्ट होता है और निगेटिव का भी साइन तो हम लगाते ही लगाते हैं। तो ये यहाँ पे एक पैराग्राफ की इंफॉर्मेशन थी। अब इसके ऊपर हम क्वेश्चंस करते हैं। तो देखिए आपका ये फर्स्ट क्वेश्चन है आपका यहाँ पर, two thin lens are kept coaxially in contact with each other, the focal length of combination is 80 centimeter. If the focal length of one lens is 20 centimeter, find the focal length of the other. तो देखिए आपको दो थिन लेंस कहा जा रहा है। अब देखिए लेंस का नाम तो नहीं बताया कि वो कॉन्केव या कॉन्वेक्स, मैं अभी रफली बता देता हूँ। ये दो लेंस हमने पास में रखे, एक लेंस की फोकल लेंथ को हमने नाम दे दी F1, दूसरे की क्या दे दी F2, और जो उनकी कंबाइंड है कॉम्बिनेशन की वो फोकल लेंथ को नाम दे देते हैं F। तो आपको देखिए क्वेश्चन में क्या क्या कहा गया है। सबसे पहले आपको यहाँ पे कॉम्बिनेशन की फोकल लेंथ दे रखी है, तो कॉम्बिनेशन की फोकल लेंथ को हमने F लिखेंगे, तो F बराबर कितना दे रखा है बच्चों, 80। और एक लेंस की फोकल लेंथ आपको कितनी दे रखी है, 20, इसको हम लिख देते हैं F1।
और दूसरे लेंस की बच्चों हमने क्या कर रहा है, फोकल लेंथ क्या कर रहा है, निकालनी है एफ टू। चलिए फेयर कर लेते हैं, क्लियर है बिल्कुल। तो अभी आपने फॉर्मूला भी पढ़ा था पैराग्राफ में, अगर दो लेंस एक दूसरे के पास रखते हुए होते हैं तो उनके लिए जो कॉम्बिनेशन फोकल लेंथ का फॉर्मूला होता है वन अपॉन एफ बराबर one upon F one plus one upon F two. यहाँ हम वैल्यू लगाते हैं F one F two, F की वैल्यू हमारे पास कितनी है बच्चों यहाँ पे एट्टी है, और एफ वन की कितनी है हमारे पास बच्चों ट्वेंटी है, और एफ टू हमें क्या करनी है, निकालनी है। यहाँ से हम इस चीज़ को इधर ले गए, माइनस करा, माइनस करने के बाद हमने यहाँ पे एलसीएम ले लिया। अब यहाँ पे बच्चों मैंने आंसर उन बच्चों के लिए लिखा जैसे कि मैं लिखते आ रहा हूँ, जिनको सॉल्व करने आता है वो वीडियो को स्किप करे और आगे बढ़ जाए, और जिनको सॉल्व नहीं करने आता है मैं उसके लिए भी यहाँ पे करके दिखा देता हूँ। वन अपॉन एफ टू हमने यहाँ पे बच्चों इसका एलसीएम लिया, एलसीएम कितना आ गया आपका एट्टी, तो वन माइनस ट्वेंटी फोर जा एट्टी, तो वन अपॉन एफ टू बराबर कितना आ जाएगा माइनस थ्री अपॉन एट्टी, और पलटेंगे तो एफ टू बराबर माइनस एट्टी अपॉन थ्री, और जब थ्री को एट्टी से डिवाइड करेंगे तो हमारे पास ये आंसर आ जाएगा twenty six point six six centimetre. लेकिन आपके पास ये आंसर नहीं है तो इसको हम राउंड ऑफ में करेंगे, तो राउंड ऑफ में करेंगे तो ये आपका आंसर कितना आ जाएगा ट्वेंटी सिक्स पॉइंट सेवन, जो कि अब आपका मैच कर रहा है ऑप्शन ए से, तो ऑप्शन ए is हमारा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं आप बच्चों, सेकंड है a spherical air bubble is embedded in a piece of glass. क्या मतलब है, देखिए ये यहाँ पे जो बाहर का ये पार्ट है ये आपका एक ग्लास है, इसके अंदर जो है एक स्फेरिकल बबल है। ये एम्बेडेड का मतलब इसके अंदर आ गया है ग्लास के अंदर। तो for a ray of light passing through the bubble, जब लाइट इससे पास होती है तो ये किसकी तरह बिहेव करेगा, यहाँ से जब लाइट इससे बाहर निकलेगी तो किस तरह से बिहेव करेगा। तो चलिए मैं आपको बता दूं, ये ग्लास हो गया, ग्लास आपका किसका काम करता है बच्चों, डेंसर मीडियम का। और जो एयर बबल है वो किस, एयर किसका काम करेगी, रेयर। रेयर मीडियम क्या होते हैं, रेयर मीडियम वो होते हैं जहाँ पे पार्टिकल बहुत दूर दूर होते हैं, उसे रेयर मीडियम कहते हैं। तो एयर के पार्टिकल बहुत दूर दूर होते हैं इसलिए रेयर मीडियम, और ग्लास के पार्टिकल क्या होते हैं, बहुत पास पास होते हैं, इसलिए उसको डेंसर मीडियम बोला जाता है। अब आपको इससे लाइट पास करानी है तो मैंने एक पहले प्रिंसिपल एक्सिस ले लेते हैं ताकि डायग्राम बनाने में हमें आसानी हो। अब यहाँ पे मैंने इधर से हमें कोई मतलब नहीं है कि इससे पहले लाइट कैसे आ रही थी, तो मैं इसकी बात नहीं करूँगा। हमने मान लिया कि यहाँ पे लाइट जो है वो यहाँ से दो रे ले ली हमने, एयर बबल से पास हो रही है। अब आप देखिए, देखिए आपने पढ़ रखा होगा, अगर लाइट आपकी कहाँ से जाती है बच्चों, अगर आपकी लाइट रेयर से डेंसर में जाती है तो आपने पढ़ा होगा कि जो रे ऑफ लाइट है वो नॉर्मल की तरफ क्या होती है, बेंड हो जाती है। तो बस बिल्कुल यही कहानी यहाँ पर है। ये आपकी इंसिडेंट रे है और इस पर हमने नॉर्मल ड्रॉ किया, ये आपका क्या हो गया, नॉर्मल। अब ये जो लाइट है ये मैंने दूसरे के लिए ड्रॉ करा, दूसरे नीचे रे के लिए, तो ये नॉर्मल है। ये दोनों से यहाँ पे ये बच्चों क्या हो गई, नॉर्मल की तरफ क्या हो गई, बेंड हो गई नॉर्मल की तरफ। और इसी प्रकार से नीचे वाली रे भी नॉर्मल की तरफ क्या हो गई, बेंड हो गई। अब ये देखेंगे ये दोनों रे जो आगे जा रही है ये डाइवर्ज हो रही है, बिल्कुल आप समझ गए ये रे क्या हो रही है, डाइवर्ज। तो वो पूछ रहा था कि एयर बबल से जब रे पास होगी तो उसकी वो किस तरह से बिहेव करेगी, तो ये करेगी आपका डाइवर्जिंग लेंस, क्योंकि रे क्या हो रही है आपकी डाइवर्ज हो रही है, तो ये डाइवर्जिंग लेंस की तरह काम करेगी। इस हिसाब से यहाँ पे ऑप्शन जो बी है वो बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे third, lens generally use in a magnify glass. तो मैग्नीफाई ग्लास वो होता है, ये मैंने बना के रखा हुआ है। मैग्नीफाई ग्लास वो होता है जब किसी कॉन्वेक्स लेंस के बहुत पास में हम कोई ऑब्जेक्ट रख देते हैं ऑप्टिकल और फोकल लेंथ के बीच में, तो उससे बच्चों जो इमेज बनती है वो क्या होती है, बहुत लार्ज बनती है, वो मैग्नीफाई हो जाती है। तो ये मैग्नीफाई के लिए कौन सा लेंस यूज होता है, ये आपने पढ़ रखा है, मैग्नीफाइंग ग्लास किसमें, सिंपल माइक्रोस्कोप में। तो कौन सा लेंस यूज करते हैं उसमें, सिंगल कॉन्वेक्स लेंस। तो ऑप्शन यहाँ पे बी जो है वो करेक्ट है। फोर्थ क्वेश्चन पे आते हैं, the magnification of by image convex is positive only when the object is place. Magnification आपको बताना है कॉन्वेक्स लेंस से जब पॉजिटिव के केस में। तो देखिए मैं आपको बता दूं, आपने पढ़ रखा होगा मैग्निफिकेशन हम बोलते हैं इमेज हाइट और ऑब्जेक्ट हाइट के रेशियो को। इसका आंसर हमें हर कंडीशन में प्लस चाहिए, क्योंकि यहाँ पे आपसे कहा जा रहा है कि मैग्निफिकेशन जो है वो पॉजिटिव है। तो देखिए ये पॉजिटिव कब होगा, हम जानते हैं कि ऑब्जेक्ट को हम सीधा रखते हैं तो ओ का साइन हमेशा किस में लेते हैं, प्लस में। इमेज अगर इन्वर्टेड बनती है तो इमेज का साइन किस में लेते हैं बच्चों, नेगेटिव में। और अगर इमेज आपकी सीधी बनती है तो आई का साइन किस में लेते हैं हम, प्लस में। अब देखिए ओ सॉरी ओ हाँ, अब देखिए यहाँ पे अगर ओ को साइन तो हम फिक्स कर देते हैं प्लस में, क्योंकि ऑब्जेक्ट को ऑलवेज हम क्या रखते हैं, इरेक्ट। तो यहाँ पे हमें प्लस चाहिए, तो इसके लिए हमें ये वाला पार्ट यहाँ पे प्लस रखना पड़ेगा, तभी इसका आंसर प्लस आएगा। अब आप समझ गए होंगे जिस केस में इमेज आपकी इरेक्ट बनती हो, जिस केस में इमेज इरेक्ट बनती हो या कह सकते हैं इरेक्ट का मतलब वर्चुअल बनती है, वो केस हमारा मैग्निफिकेशन का बताएगा पॉजिटिव। अब आपको ये सोचना है कि यहाँ पे आपने कॉन्वेक्स लेंस के छह डायग्राम पढ़े होंगे अलग अलग पोजीशन में, टेंथ क्लास में भी था और यहाँ पे भी हमने स्टडी कर रखी होगी। तो किस केस में आपकी इमेज इरेक्ट बनती है, तो एक ही केस होता है बच्चों, जब आपकी ऑब्जेक्ट कहाँ प्लेस हो, ऑप्टिकल सेंटर और फोकस के बीच में। तो इससे इसी केस में इससे एक रे पैरेलली ये फोकस से गई, ये ऑप्टिकल सेंटर से बिल्कुल स्ट्रेट गई, पीछे मिलाएंगे तो ये इसी केस में बच्चों इरेक्ट बनेगी, और जब इरेक्ट बनेगी तो इस केस में मैग्निफिकेशन आपका क्या निकलेगा, पॉजिटिव। बस अब आपका आंसर आ गया। तो ऑप्शन जो है वो कौन सा बच्चों यहाँ पे करेक्ट है, जब ऑब्जेक्ट कहाँ पे प्लेस है आपका, एफ और ऑप्टिकल सेंटर के बीच में, तो ऑप्शन डी is correct. ये फोर्थ का और वाला क्वेश्चन है, इसमें क्या है, कॉन्वेक्स लेंस की फोकल लेंथ दे रखी है। तो देखिए कॉन्वेक्स लेंस की फोकल लेंथ क्या है यहाँ पे 20 सेंटीमीटर। आपको मैं बता दूं जो फोकल लेंथ का साइन पॉजिटिव और नेगेटिव लेते हैं वो केवल लेंस के या मिरर के नाम पे लेते हैं। पॉजिटिव लेते हैं कॉन्वेक्स के लिए और नेगेटिव लेते हैं कॉनकेव के लिए। तो यहाँ पे कॉन्वेक्स लेंस है इसलिए इसका साइन क्या लेंगे हम, पॉजिटिवली। रियल इमेज बना रहा है वो थ्री टाइम्स। अब देखिए अभी आपने देखा था पहले वर्चुअल इमेज बनी थी, इरेक्ट बनी थी, तो मैग्निफिकेशन लेंस के लिए प्लस था। अब यहाँ पे रियल इमेज कह रहा है तो इसका मतलब जो मैग्निफिकेशन होगा वो आपका किस में होगा, नेगेटिव में। तो यहाँ पे जो थ्री टाइम इमेज मैग्नीफाई कह रहा है इसका मतलब हम इसको वैल्यू किस में लेंगे, माइनस में। डिस्टेंस ऑब्जेक्ट पूछ रहा है, डिस्टेंस ऑब्जेक्ट का मतलब लेंस से ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस को हम बच्चों यहाँ पे क्या बोलते हैं, यू। तो चलिए हम यहाँ पे इस क्वेश्चन के लिए पहले मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला लगाते हैं। तो m बराबर नॉर्मली कितना होता है लेंस के लिए, v upon you. हमने वैल्यू यहाँ पे लगा दी, m की वैल्यू हमारे पास कितनी है बच्चों, माइनस थ्री है। तो इससे हम v बराबर निकाल लेते हैं, तो v बराबर कितना आ गया हमारा, यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री you आ जाएगा। अब आपने लेंस फॉर्मूला पढ़ रखा है, लेंस फॉर्मूला आप जानते हैं कितना होता है, वन अपॉन एफ बराबर one upon V minus one upon U. V की एफ की वैल्यू लगाते हैं ट्वेंटी सेंटीमीटर और वी की लगाते हैं यहाँ पे माइनस थ्री you. तो देखिए आपका यहाँ पे ये कन्वर्ट हो जाएगा, ये एफ की वैल्यू लगा दी और वी की वैल्यू जो माइनस थ्री you है वो यहाँ से लगाई हमने। अब इसको हम सॉल्व कर लेते हैं। तो सॉल्व करने में बच्चों यहाँ पे एलसीएम कितना हो गया, थ्री you, तो ये बचेगा माइनस वन माइनस थ्री और ऊपर कितना आ जाएगा माइनस फोर और माइनस you minus से माइनस कट जाएगा, तो यू की वैल्यू जो आ जाएगी आपकी एट्टी अपॉन थ्री आ जाएगी। और सॉरी यहाँ पे मैं गलती कर रहा हूँ, यहाँ माइनस नहीं आएगा, ये माइनस गलत लगा हुआ है तो ये माइनस नहीं आएगा, मैंने गलत लिख दिया थ्री you. तो ये आंसर आपका माइनस में ही आएगा, माइनस कितना आ जाएगा बच्चों एट्टी अपॉन थ्री, और अगर इसको डिवाइड कर लेंगे तो ये आंसर आपका आएगा यू की वैल्यू twenty six point six six centimetre. तो ये आपका option number is C is correct है।
तो आई होप कि ये क्वेश्चंस आपको अच्छे से समझ में आ रहे होंगे। तो आगे के लिए मिलते हैं फिर से नेक्स्ट वीडियो के पार्ट में इसी पेपर को सॉल्व करने के लिए। तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच।